Always, Always का क्या Hindi मीनिंग होता है, आइए इस छोटी सी वीडियो में देख लेते हैं। दोस्तों, Always का हिंदी मीनिंग होता है लगातार, हमेशा, सदा, निरंतर, सदैव, नित्य, सर्वथा या हरदम। तो दोस्तों, कोई भी एक ऐसे काम जो आप रोज करते हो, लगातार करते हो, हमेशा करते हो, निरंतर करते हो, तो जो काम आप हमेशा कर रहे हो उसके लिए आप Always यूज़ कर सकते हो। Always, लगातार। जैसे आप बोलते हो कि I always wake up early in the morning, मैं निरंतर या मैं हमेशा सुबह जल्दी उठता हूँ। चलिए दोस्तों, इसके कुछ एग्जाम्पल्स भी देख लेते हैं। I will always be there to help you, I will always be there to help you, मतलब मैं आपकी मदद के लिए हमेशा मौजूद रहूँगा। दोस्तों, इस सेंटेंस में Always का मीनिंग हुआ हमेशा। तो आपको भी कोई Word meaning में कोई प्रॉब्लम आ रही है या कुछ आप मुझसे डायरेक्टली पूछना चाहते हो तो आप मुझसे कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हो। I will always be there to help you, मैं आपकी मदद के लिए हमेशा मौजूद रहूँगा। चलिए इसका एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। There is always some pollution in the air, मतलब हवा में हमेशा कुछ ना कुछ प्रदूषण रहता है। तो दोस्तों, इस सेंटेंस में Always का मीनिंग हुआ हमेशा। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको इस वर्ड का मीनिंग अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको इस वर्ड का मीनिंग अच्छे से समझ आया हो तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको सबसे पहले मिलें। और दोस्तों, vocabulary bank को आप इंस्टाग्राम पर भी जाके फॉलो कर सकते हैं।